हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप सब? सब अच्छे हैं, पढ़ रहे हैं? वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। तो भाई आज अपने पास कैपेसिटर में कुछ अच्छे लेवल के सवाल हैं। हाँ, मीन्स जेईई मेंस में भी पूछे जा सकते हैं और मेनली एडवांस के लिए, ठीक है। तो अ, अपना चैप्टर लगभग ख़त्म है, तो अच्छे अच्छे सवाल ही बचे हैं कुछ कुछ, तो आज एक बार उनको देखते हैं, ठीक है। तो देखो भाई यहाँ पे क्वेश्चन दिख रहा है अपने को, बैटरी है, तीन कैपेसिटर हैं, दो स्विच हैं, ठीक है। तो क्या किया इसमें पहले, ठीक है, कि भाई firstly S one is closed, पहले स्विच वन को हमने क्लोज कर दिया, क्लोज मतलब चिपका दिया ऐसे, ठीक है। पहले एस वन को क्लोज कर दिया, ठीक है। आ, अपने को क्लोज करने के बाद क्या क्या बताना है इसमें, ठीक है, क्या क्या बताना है, charge flown through battery, battery से कितना चार्ज फ्लो हुआ, आ, बैटरी पहला, दूसरा चार्ज ऑन ईच कैपेसिटर, हर एक कैपेसिटर पे कितना चार्ज आएगा, तीसरा वर्क डन बाय बैटरी, चौथा एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर्स, पांचवा हीट लॉस, हीट लॉस, ठीक है। पहले एस वन क्लोज किया, ठीक है, उसके बाद second S two is closed, फिर एस टू क्लोज कर दिया, ठीक है। एस टू क्लोज करने के बाद एस वन क्लोज है भाई, एस वन को ओपन नहीं किया, एस वन क्लोज ही है, ठीक है। फिर एस टू क्लोज किया, एस टू क्लोज करने के बाद अपने को क्या क्या बताना है, सेम ही बातें, ठीक है, एक से पाँच तक तो सेम ही जाना है अपने को, ठीक है। छठी बात क्या बतानी है, charge flown through S two, flown through S two, ठीक है। एक एक्स्ट्रा चीज ये बतानी है कि एस टू में से कितना चार्ज फ्लो करेगा, ठीक है। सो देखो भाई, सबसे पहले आप सिंपल वाला केस लेते हैं। अगर ये एस टू ओपन है तो अपने को बहुत सिंपल दिख रहा है, दोनों कैपेसिटर सीरीज में हो गए, ठीक है, सीरीज में अगर हो गए, ठीक है। सो इस सवाल को एक बार लिख लो अभी, मतलब मैं मिटा दूंगा बीच में करते करते, ठीक है। जैसे ही हमने एस वन क्लोज किया है तो अपने पास सर्किट में दो कैपेसिटर दिख रहे हैं, फिर तो दोनों सीरीज में हो गए, सीरीज में हो गए तो नेट कैपेसिटेंस क्या बनेगी, क्या बनेगी, C plus C, oh sorry, C into C over C plus C, C net, C by two आ गई, ठीक है भाई, सी बाई टू, ठीक है। तो चार्ज कितना फ्लो करेगा बैटरी से, सोल्व करना आसान है, तो Q through battery, कितना करेगा? Q is equal to C V, so Q is equal to C by two into V, ठीक है। सो पहला आंसर आ गया अपना, फर्स्ट आंसर, ठीक है। चार्ज ऑन ईच कैपेसिटर, हर एक कैपेसिटर पर भी बताना है चार्ज, ठीक है। तो अब देखो दोनों कैपेसिटर सीरीज में ही है तो सिंपल है। अच्छा बाकी इसको, अ, अपने आप से कर सकते हो, ठीक है, ये बहुत आसान चीज़ है जो मैं ये मैं कर रहा हूँ। एस टू वाले में ही थोड़ा सा पंगा आएगा, वो भी थोड़ा सा ही, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, ठीक है। सो देखो यहाँ से चार्ज फ्लो किया कितना, C by two V, C V by two, तो हर एक कैपेसिटर पे सेम आएगा, इसकी इस प्लेट पे positive negative positive negative, charge कितना, C V by two on each capacitor, simple. Third, work done by battery, ध्यान रखना है, work done by battery, battery ने कितना वर्क किया, कितना किया, बैटरी वर्क करती है अपना Q into we, यहां से Q charge flow किया, V volt की बैटरी है, ठीक है। So work done by battery क्या आएगा, चार्ज कितना हुई, C V by two into V, oh sorry, हाँ ठीक है, सही है सही है, so C V square by two, clear. चौथा, energy stored in each capacitor, ठीक है, वहां से रहा हूं मैं। फोर्थ अपने पास है energy stored in each capacitor, half C V square, है ना, मतलब या कैपेसिटर पे क्या लिख सकते हैं, या तो हाफ सी वी स्क्वायर लिखो, या हाफ क्यू इंटू we लिखो, या half Q square by C लिखो। तीन फॉर्मूले हैं, कौन सा लगाएंगे, कौन सा लगाएंगे। हर एक कैपेसिटर पे चार्ज अपने को पता है, चार्ज पता है और कैपेसिटेंस भी पता है, तो क्या लगाना चाहिए, क्यू स्क्वायर बाई सी। मतलब पोटेंशियल डिफरेंस पता कर सकते हैं, बट अपने को पोटेंशियल डिफरेंस दोनों के अक्रॉस पता है, कंबाइंड, इंडिविजुअल के अक्रॉस नहीं पता अभी तक, है ना, निकालना पड़ता वो अभी नहीं निकाल रहे, कोई चक्कर नहीं। सो, पहले कैपेसिटर पर एनर्जी आएगी half Q square by C, दूसरे पे भी सेम ही है, है ना। So half Q, what is Q square, Q square is, uh, C V square by two, C V by two था, half Q square by C, ठीक है। सो कितना बनेगा ये, half, uh, C square V square by four into C, so one by eight C V square. ये क्या आया एक कैपेसिटर पर। सो इतनी एनर्जी ईच पे है, ईच पे है, ठीक है ना, दोनों पे इतनी इतनी है, मतलब ठीक बात। अगला लिखते हैं, अ, अब लिखना है हीट लॉस। सो यहाँ पे हुआ क्या, बैटरी ने कुछ एनर्जी छोड़ी, कुछ तो कैपेसिटर ने रख ली और कुछ उड़ा दी, धुएँ में उड़ा दी बह। सिंपल बात है, क्योंकि तारों के पास क्या है, रेजिस्टेंस है, तारों के पास रेजिस्टेंस है, वायर्स के पास, ठीक है। तो रेजिस्टेंस के थ्रू हीट लॉस होगी। एक केस में अपनी हीट लॉस नहीं हुई थी, कब नहीं हुई थी? जब यहाँ पे करंट लगभग जीरो था, है ना, आराम आराम से कैपेसिटर, कैपेसिटर के अंदर जब डाइलेक्ट्रिक आराम आराम से अंदर जा रहा था तो क्या हो रहा था, आराम आराम से यहाँ से चार्ज फ्लो कर रहा था, तब करंट नहीं था, तब हीट लॉस नहीं थी, अभी तो होगी, ठीक है ना। सो फिफ्थ में क्या करेंगे, लॉस लिखना है अगर हीट लॉस, तो भाई वर्क डन बाय बैटरी, जितना बैटरी ने वर्क किया माइनस, क्या माइनस करें, energy stored in capacitor, energy in capacitors, clear. तो बहुत सिंपल जाएगा अपना। तो देखो यहाँ पे ना एक वो चीज़ दोबारा निकल के आएगी, कौन सी चीज़, कि भाई जितनी, जितना वर्क बैटरी करती है उसका आधा हीट लॉस होता है एंड आधा बैटरी में, ओ सॉरी, आधा कैपेसिटर में स्टोर होता है, है ना। कैपेसिटर आधा स्टोर करता है, आधे को लॉस करता है, ठीक है। So work done by battery अपने पास है वो रहा half C V square minus, देखो दो कैपेसिटर हैं, हर एक की एनर्जी कितनी है, one by eight C V square, ये क्या बन गया, one by four C V square ही बन गया, है ना। तो वर्क डन बाय बैटरी का एग्जैक्ट हाफ ही है, ठीक है। सो यहाँ से हीट लॉस भी क्या आ गया अपना, one by four C V square, ठीक है। I think यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब देखो आगे देखते हैं, अब हमने एस टू को क्लोज कर दिया एंड ये सारी चीज़ें लिखनी है, ठीक है। एंड एक्स्ट्रा चीज़ और लिखनी है, चार्ज फ्लो कितना हुआ एस टू से, ठीक है। सो यही इसमें सबसे, अ, सोचने, सबसे ज़्यादा सोचने की बात है, बाकी चीज़ें आसान हैं, ठीक है। सो मैं हटा रहा हूँ, जैसा मैंने बोला था, मैं अपने शब्दों पे कायम हूँ, मैंने हटा दिया है इसको। टन टन टन। अब देखो भाई, अ, अब जब हमने एस टू को भी क्लोज कर दिया तो क्या हो गया, क्या हो गया, तीन कैपेसिटर हो गए, तीन कैपेसिटर हो गए, दो पैरेलल और एक सीरीज। सो दो पैरेलल वाले क्या बनेगा, टू सी, ठीक है, एक series, so two C plus C over two C into C, उल्टा लिख दिया, हम्म, two C into C over two C plus C, simple है ना। इनका कैपेसिटर टू सी, इसका सी, सो सी नेट अपने पास ये आ गया। क्या है सी नेट, ऊपर है टू एंड नीचे है three, so two C by three, ये कैपेसिटेंस आ गया अपने पास, ठीक है। अच्छा, अब अपने को हर एक कैपेसिटर पर चार्ज लिखना है, ठीक है, हर एक कैपेसिटर पर चार्ज लिखना है। सो हर एक कैपेसिटर पर चार्ज लिखना है, तो अब यहाँ से चार्ज चला, कितना चला, चलो पहले क्यू लिखते हैं, क्यू थ्रू बैटरी क्या होगा, सी इंटू वी नेट हो जाएगा, sorry C net into V हो जाएगा। What is C net, two C by three into V. So ये क्या आ गया, charge through battery, Q battery के थ्रू एस टू को क्लोज करने के बाद, ठीक है, मतलब एस टू क्लोज की बातें हो रही हैं ये सारी की सारी। तो यहाँ से क्यू चार्ज चला, क्यू कितना है two C V by three, so इस पे पॉजिटिव चार्ज, इस पे नेगेटिव, टोटल कितना चार्ज हो गया two C V by three. अब ये जंक्शन आया, अब जंक्शन के बाद ना दोनों कैपेसिटर सेम है, सेम है मतलब सी सी है, सो पोटेंशियल डिफरेंस तो सेम होता है पैरेलल में, क्या सेम होता है, potential difference, V is equal to Q by C, so charge भी सेम होना चाहिए, चार्ज सेम होना चाहिए तो ये प्लेट पॉजिटिव नेगेटिव, ये पॉजिटिव नेगेटिव, दोनों पे चार्ज कितना, इसका आधा, इसका आधा मतलब सी वी बाई थ्री, इस पे भी सी वी बाई थ्री, ठीक है। सो चार्ज अपने हमने लिख दिया, सारे चार्ज लिख दिए, ठीक है। अच्छा अब एनर्जी भी लिख सकते हैं, एनर्जी लिखते हैं, लिख ही देते हैं एनर्जी। चलो पहले हम एक्स्ट्रा चार्ज की बात कर लेते हैं एक बार, है ना। एस टू में से कितना चार्ज जाएगा और बैटरी में ने अब कितना एक्स्ट्रा चार्ज फेंका, पहले वो बात लिखते हैं, एनर्जी की बातें बाद में लिखते हैं, ठीक है। तो देखो भाई अब अपन क्या करेंगे कि इसके दो फोटो बनाएंगे, मतलब इनिशियल एंड फाइनल दोनों फोटो बनाएंगे और दोनों फोटो से अपने को दिखेगा कि हुआ क्या है, ठीक है। तो देखो भाई पहले क्या था, पहले अपना जो ये वाला कैपेसिटर था इस पे कुछ चार्ज था C V by two, Q initial था C V by two and Q final हो गया two C V by three, बढ़ गया कुछ चार्ज, है ना, कुछ चार्ज बढ़ गया है। सो इसकी इस, इस प्लेट पे इतना पॉजिटिव था, इस पे इतना नेगेटिव था, है ना। तो अब बैटरी ने इतना चार्ज छोड़ रखा है एस टू क्लोज होने के बाद, मतलब तो यहां पर, अ, पहले ये चार्ज आ रखा था, अब ये चार्ज आ गया, तो इस प्लेट पर कुछ चार्ज बढ़ गया। कितना चार्ज बढ़ा लिख सकते हैं, ठीक है, कितना चार्ज बढ़ा, delta Q, Q final minus initial, two by three minus one by two into C V, ठीक है, कितना आएगा ये, छः एल सी एम आ गया, ठीक है, four minus three by six C V, so C V by six, ये अपने पास चार्ज आ गया, ठीक है। आ, कि कौन सा चार्ज आया ये, आया ये जो इस प्लेट पर बढ़ा, इस प्लेट पर बढ़ा, सो इस प्लेट पर बढ़ा तो ये चार्ज कहां से आया, बैटरी से ही आया, मतलब बैटरी ने यहां से पहले ही सी वी बाई टू छोड़ दिया था, जब अपना खाली एस वन क्लोज था सो सी वी बाई टू तो तभी छोड़ दिया था। अभी जब एस टू क्लोज हुआ तो टोटल चार्ज ये कौन सा है, टोटल चार्ज जो बैटरी छोड़ चुकी है, ठीक बात। सो, इतना आप टोटल छोड़ चुकी है तो अभी एक्स्ट्रा कितना चार्ज छोड़ा, सिर्फ सब्ट्रैक्ट कर दिया हमने, ठीक है। सो ये क्या है, ये अपना है एक्स्ट्रा चार्ज थ्रू बैटरी या extra charge by battery. Battery ने इतना एक्स्ट्रा चार्ज फेंका, सिंपल है, ठीक है। अच्छा आप आगे देखो, आगे भाई इस प्लेट पर पहले C V by two charge था, minus C V by two, अब ये बन गया minus two C V by three. So यहां से भी आगे की तरफ कितना चार्ज निकल जाएगा, कितना चार्ज निकल जाएगा, सी वी बाई सिक्स ही निकल जाएगा, ठीक है। सो सी वी बाई सिक्स ये कौन सा है, एक्स्ट्रा, ठीक है। यहां पे भी इस तरफ गया सी वी बाई सिक्स, ये कौन सा है, एक्स्ट्रा चार्ज, तो एक्स्ट्रा अभी चार्ज आया, ठीक है। अब अगले जंक्शन पे चलते हैं। अगला जंक्शन अपना है, ठीक है, चलो यही बनाता हूं मैं, अ, ये, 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 ये ऐसे है, ठीक है। सो यहां तक तो हम पहुंच गए, ठीक है। यहां पे एक्स्ट्रा चार्ज अपना आ गया सी वी बाई सिक्स, ठीक है। सो अब आगे देखो, अब जो C V by six extra charge आया वो किस पे स्टोर हुआ जाके, है ना, दो जगह बटेगा, इक्वल जाएगा क्या? अरे ये एक्स्ट्रा की बात कर रहे हैं, टोटल होता है, टोटल जो चार्ज आए वो इक्वल बटता है। अब जो एक्स्ट्रा आया है तो ध्यान से देखना, एक्स्ट्रा जो आया है उसके पहले ये जो कैपेसिटर था इस पे चार्ज था और इस पे था ही नहीं, है ना, इस पे था इस पे था ही नहीं। सो इस पर तो ज्यादा बढ़ेगा, इस पर कम बढ़ेगा, है ना। सो इक्वल नहीं बटेगा अभी क्योंकि पहले ही इन पे चार्ज है, ठीक है। सो इस, इसको देखो एक बार, इसकी इस प्लेट पर क्यू इनिशियल कितना था, क्यू इनिशियल था सी वी बाई टू था, क्यू फाइनल कितना है, क्यू फाइनल अपना है सी वी बाई थ्री। ये क्या हुआ, ये तो कम हो गया, इस प्लेट पर कम हो गया भाई चार्ज, है ना, बड़ा नहीं कम हुआ है। कम हुआ तो किस तरफ फ्लो किया, किस तरफ फ्लो करेगा, पीछे की तरफ, वापस भाग जाएगा, ठीक है। सो देखो ध्यान से, सो यहां से इस तरफ एक्स्ट्रा चार्ज गया, ठीक है। सो ये वाला एक्स्ट्रा लिखते हैं अपन, कितना हुआ, this minus this, so one by two minus one by three into C V, ठीक है। ये कितना आएगा, अ, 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 six L C M, three minus two, three minus two, same ही सी वी बाई सिक्स आ गया, ठीक है भाई। सो यहां से इसकी पॉजिटिव प्लेट से सी वी बाई सिक्स ऐसे चला, इसकी नेगेटिव प्लेट से सी वी बाई सिक्स ऐसे चला, इस जंक्शन पे पहुंचे, इस जंक्शन पे पहुंचे फिर कहाँ जा सकते हैं, कहाँ जा सकते हैं, ऊपर ही जा सकते हैं। तो ऊपर कितना जाना चाहिए, कितना जाना चाहिए, C V by six, C V by six. So यहां से एक्स्ट्रा चार्ज, एक्स्ट्रा कितना जाएगा, सी वी बाई थ्री, जुड़ गया ना, ऐड कर दिया सी वी बाई थ्री। और इसको देख भी लो एक बार ध्यान से, ये जो ये जो प्लेट है पॉजिटिव प्लेट, इस पर क्यू इनिशियल था ही नहीं, क्यू फाइनल कितना है, सी वी बाई थ्री है, ठीक है। सो एक्स्ट्रा कितना आया, सेम तो हुआ, एक्स्ट्रा कितना हुआ, सी वी बाई थ्री हुआ। ठीक है भाई, अलार्म बज गया था, मैं थोड़ा सा लेट उठता हूँ, तुम्हें क्या पता, तुम जब देख रहे हो तभी सोच रहे हो, अभी दस बजे हैं सुबह के। सो, अपने को क्या पता लगा भाई, इसकी इस प्लेट पे चार्ज पता लग गया, ठीक है, और एक्स्ट्रा चार्ज भी पता लग गया, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे देख लो, अब ना एस टू स्विच कहाँ है, एस टू स्विच यहाँ पे है, ठीक है। तो एस टू के थ्रू कितना पास हुआ है, सी वी बाई थ्री पास हुआ है। इस वायर के थ्रू कितना गया, सी वी बाई सिक्स, इस वायर के through C V by six, और एस टू के through C V by three, simple, ठीक है। अच्छा अब आगे देखो, थोड़ा सा आगे देखते हैं। अब यहां पे सोचो इस तरफ कितना एक्स्ट्रा चार्ज जाएगा, इस तरफ एक्स्ट्रा चार्ज कितना जाएगा। अब यहां पे ये तो नीचे आ गया, मतलब इसको ऐसे, ठीक है, मतलब इधर ये आगे बना दिया मैंने, ठीक है, वो नीचे जगह नहीं इसलिए। सो, अपने को अब यहां बताना है कि यहां से कितना चार्ज एक्स्ट्रा जाएगा। अब बैटरी ने जितना चार्ज छोड़ा है उतना ही चार्ज वो वापस भी लेगी, बैटरी के पास आ रहा है तो सिंपल है। सो, यहां पे अपने को क्या दिखेगा कि इस तरफ एक्स्ट्रा चार्ज कितना जाना चाहिए, एक्स्ट्रा बैटरी ने कितना एक्स्ट्रा छोड़ा, C V by six extra छोड़ा, सो सी वी बाई सिक्स ही जाना चाहिए टुवार्ड्स बैटरी, ठीक है, टुवार्ड्स बैटरी। अच्छा अब ये कैसे हुआ, अब ये कैसे उसका देखो ध्यान से, ये भी काम की बात है। अपनी अगली अगली प्लेट्स देखो, जो नेगेटिव वाली प्लेट्स हैं, नेगेटिव वाली प्लेट्स, ये है नेगेटिव वाली, है ना। ये पहले प्लेट पे चार्ज जीरो था, पहले प्लेट पे चार्ज जीरो था, अब कितना हो गया, यही हुआ minus C V by three. So इससे इससे इस तरफ कितना चार्ज गया, इस रास्ते पे, इस रास्ते पे गया C V by three, extra ही लिख रहा हूं खाली में, सी वी बाई थ्री गया एक्स्ट्रा में, ठीक है। अच्छा अब इस जंक्शन पे आ जाओ, इस जंक्शन पे, इस जंक्शन पे सी वी बाई थ्री नीचे आया, सी वी बाई सिक्स इस तरफ गया, ठीक है। तो यहां से किस तरफ जाना चाहिए, पीछे जाना चाहिए, मतलब देखो आ ज्यादा रहा है, जा कम रहा है। इस जंक्शन पे पहुंच रहा है चार्ज कुछ ज्यादा और आगे जा रहा है कुछ कम, है ना। सो इस जंक्शन से जाना चाहिए अभी, और किस तरफ जाएगा, किस तरफ जाएगा, इस तरफ जाएगा, हम्म, इस तरफ जाएगा तो कितना जाएगा इस तरफ चार्ज? देखो आ, मैं लिख ही देता हूँ डायरेक्ट ये तो, ठीक है। कितना बनेगा ये, कितना बनेगा? सी वी बाई थ्री आया, सी वी बाई सिक्स इस तरफ गया तो बचा कितना? सी वी बाई सिक्स ही बचा, सी वी बाई सिक्स बचा जो उस तरफ जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब जो इसकी नेगेटिव प्लेट है उसको और सोच लेते हैं। इसकी नेगेटिव प्लेट, इसकी नेगेटिव प्लेट ये रही, ठीक है। सो इसकी नेगेटिव प्लेट के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले तो जगह बनानी पड़ेगी, लिखें कहाँ पे, ठीक है। सो अच्छे से लिख लेना कॉपी में, ठीक है। मैं अलग-अलग पेन यूज कर रहा हूँ, तुम्हारे पास इतने नहीं होंगे। सो इस नेगेटिव प्लेट पर पहले कितना चार्ज था? पहले चार्ज था minus C V by two, ठीक है, क्यू इनिशियल था ये, एंड क्यू फाइनल कितना हो गया? क्यू फाइनल अपना हो गया minus C V by three Q final, है ना। कितना चार्ज चेंज हुआ, कितना चार्ज चेंज हुआ? Delta Q is equal to Q final minus Q initial, minus Q initial, तो माइनस लगा दो बीच में, माइनस लगा देंगे तो ये प्लस हो जाएगा। So C V by two minus C V by three, है ना। सो कितना चार्ज हो गया, एक मिनट, ठीक है, पहले कितना था, उल्टा लिख दिया मैंने, ठीक है, सही लिखा ना, हाँ सही लिखा, ठीक है। हाँ तो देखो कितना आया यहाँ पे, सी वी बाई सिक्स आ गया, है ना, positive C V by six आ गया, तो सही है। मतलब इस प्लेट पर चार्ज बढ़ा, नेगेटिव चार्ज था बढ़ गया, इसका मतलब कि इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया, सिंपल है, ठीक है। सो अपने पास क्या आ गया कि इस पे सी वी बाई सिक्स इस तरफ चला गया, ठीक है। अब देखो ये जो कैपेसिटर है इस पर चार्ज अगर देखें हम तो घट रहा है, है? तो इस तरफ से पॉजिटिव चार्ज गया तो इस तरफ से नेगेटिव चार्ज गया, ठीक है। या तो ऐसा सोचो, देखो ध्यान से सोचना है, या तो क्या सोचेंगे इससे, इससे चार्ज कम हुआ है तो इसकी पॉजिटिव से पॉजिटिव जाना चाहिए और नेगेटिव से नेगेटिव जाना चाहिए, जाना चाहिए, है ना। बट नेगेटिव से नेगेटिव जाना चाहिए, बट हम क्या कह रहे हैं कि आ कितना रहा है, तो आ कितना रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, ठीक है। तो I think clear हो गया है सवाल, ठीक है। एक बार फिर से देख लेना, एक और सवाल कर देता हूं मैं ऐसा। सो यहां पे अपने को क्या क्या पता लग गया, ठीक है, कि भाई कनेक्ट करने के बाद, कनेक्ट करने के बाद एस टू से कितना चार्ज गया, ये लिख दिया हमने, ठीक है। यहां से कितना है, ये रहा, ये कौन सा चार्ज है, through S two, through S two, ठीक है, बैटरी से कितना गया, बैटरी से हमने यहाँ लिख दिया, यही ये रहा, ठीक है। सो ये चार्ज कौन सा है, through battery, through battery, simple. अच्छा, एनर्जी कंसेप्ट बच गया अपना, एनर्जी कंसेप्ट, वर्क डन का कंसेप्ट, ठीक है। सो, अ, उसको देख लेते हैं एक बार, ठीक है। अभी क्या याद है मेरे को, तो चार्ज याद है किस पे कितना था, ठीक है। तो तुम्हारी कॉपी में लिखा होगा, मिटाओगे थोड़ी तुम, ठीक है। इसको नोट कर लो एक बार, मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है। अब देखो भाई, फंडा क्या है ना कि जो पहले फंडा था, फंडा वही है, चेंज नहीं है। तो चेंज नहीं है तो फंडा क्या है कि भाई जितना वर्क डन बैटरी करती है उसका आधा तो स्टोर होता है और आधा लॉस होता है, आधा स्टोर होता है आधा लॉस होता है, हमेशा ही ये होगा, ठीक है। सो अब भी ऐसा ही होगा। अब बैटरी क्या करेगी, कुछ एक्स्ट्रा वर्क करेगी, कुछ एक्स्ट्रा वर्क करेगी तो उस वर्क का आधा पार्ट तो कैपेसिटर में स्टोर हो जाएगा और आधा लॉस हो जाएगा, ठीक है। सो देखो, अ, अपने पास क्या आएगा कि भाई बैटरी ने कितना एक्स्ट्रा वर्क किया, ठीक है। So extra work done by battery, battery से कितना चार्ज गया, सी वी बाई सिक्स गया, ठीक है। So Q into V, Q कितना है, C V by six into V, so C V square by six, ठीक है। ये हो गया अपना extra work done by battery, ठीक है। दूसरा, अ, extra energy stored, extra energy stored, so final energy minus initial energy, है ना। सो फाइनल एनर्जी को कैसे लिख सकते हैं आप, तो या तो क्या करो तीनों की इंडिविजुअल लिख दो, हम्म, तीनों के इंडिविजुअल लिख दो, या फिर तीनों का सी नेट बनाओ और वी तो वोल्टेज ही है, है ना। मतलब सिंपल ऐसा सोच सकते हैं ना अपन, अ, फाइनल में हम ऐसा तो सोच ही सकते हैं ना कि वी वोल्ट की बैटरी है और उस पर एक ही कैपेसिटर मान, मान लेंगे पूरा, एक ही, उसकी कैपेसिटेंस कितनी, two C by three, two C by three, ठीक है। सो, अ, एनर्जी कितनी होगी इस कैपेसिटर में, half C C V square, ठीक है। सो कितना आ गया ये, C V square by three, C V square by three. ये क्या है, energy final minus energy initial. Energy initial में क्या था अपने पास, एनर्जी इनिशियल ऐसे थी, दो कैपेसिटर ऐसे लगे थे बस, है ना। तो दोनों को ऐसे सीरीज में है तो क्या बन जाएगा ये, C by two, C by two और V volt. So energy is half C V square. So ये आ गया C V square by four, so minus C V square by four, ठीक है भाई। सो ये क्या आ गई, एनर्जी इनिशियल।
सो चेंज कितना हुआ, एलसीएम लो, बारह एलसीएम आ गया, ठीक है, चार माइनस तीन C V square by twelve. देख रहे हैं क्या दिखा, क्या दिखा भाई कि बैटरी ने जो अभी एक्स्ट्रा वर्क किया है उसका आधा ही एनर्जी में गया है, ठीक है। So heat loss, heat loss कितना होगा, आधा ही हो जाएगा, C V square by six minus C V square by twelve, so C V square by twelve, ठीक है भाई। तो अभी जो जो हमने किया ये पूरा का पूरा सवाल IIT Advanced में आ चुका है, ठीक है, और इस टाइप के वो सवाल पूछे जा रहा है, ठीक है, मतलब चांसेस हैं वो इस टाइप की चीज़ें पूछे, आगे भी पूछे, ठीक है। तो बड़े ध्यान से देखना है, हर एक प्लेट को सोचना है, हर एक प्लेट के बारे में सोचना है, जंक्शन लॉ लगाना है, काम हो जाएगा, ठीक है। सो जस्ट नोट, आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखो भाई, इजी सा सवाल है ये, ठीक है, शायद तुम कर सकते हो अपने आप से। We volt लगा रखे, सी सी दो कैपेसिटर लगा रखे हैं, एंड ये जो स्विच है ये दो, दोनों साइड क्लोज हो सकता है, कभी किसी, किसी साइड कभी किसी साइड हम कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया इसमें, firstly S one is closed, S one को हमने क्लोज कर दिया, ठीक है, closed for infinite time, infinite time तक इसको क्लोज करके रखा, क्योंकि इनफाइनाइट टाइम मर, टाइम पर ये कैपेसिटर पूरा चार्ज हो जाएगा, ठीक है। Then S one is opened and S two is closed, फिर एस वन को ओपन कर दिया और एस टू को क्लोज कर दिया, ठीक है। मतलब कुछ नहीं किया, पहले ऐसे रखा फिर ऊपर कर दिया, उसको शिफ्ट कर दिया ना, स्विच ऐसा ही दिख रहा ना। तो उस स्विच को ऐसे चेंज करने से क्या होगा, क्या होगा भाई, पहले तो क्या होगा ना कि ये बैटरी इस कैपेसिटर को चार्ज कर देगी, इनफाइनाइट टाइम में फुल चार्ज कर देगी। फिर क्या होगा, फिर बैटरी का कनेक्शन तो हट गया कैपेसिटर से और दोनों कैपेसिटर्स का ही बचा। सो फिर नीचे वाला कैपेसिटर ऊपर वाले को फिर चार्ज कर देगा और अपना चार्ज कुछ कम कर लेगा। बात क्लियर है? सो, इसके अंदर अपने को यही बताना है कि भाई आ, कितना फाइनल चार्ज होगा दोनों कैपेसिटर पे, charge final, charge final on capacitors, ठीक है। आ, दूसरा energy loss, total energy loss total, शुरू से आखिर तक, शुरू से आखिर तक टोटल एनर्जी लॉस लिखना है, ठीक है। सो इसमें वर्क डन बाय बैटरी भी लिखना चाहिए अपने को, और, और क्या लिखना चाहिए, वर्क डन बाय बैटरी लिख सकते हैं, एनर्जी स्टोर्ड इन कैपेसिटर लिख सकते हैं, घटा देंगे तो क्या आएगा, लॉस ही आएगा, ठीक है। सो कई चीज़ें निकालनी पड़ेंगी अपने को, ठीक है। बाकी सवाल आसान है, देखो ध्यान से, ठीक है। तो भाई सबसे पहले एस वन को क्लोज किया तो इस पर चार्ज कितना आ गया, क्यू इनिशियल, Q is equal to C V, C V आ गया, सिंपल। फिर उसके बाद क्या किया हमने कि भाई ये कैपेसिटर था और दूसरा ये कैपेसिटर था, नीचे वाला क्या था, चार्ज था और ये चार्ज नहीं था, ठीक है। सो जैसे ही हम इस स्विच को क्लोज करेंगे, ऐसे स्विच इधर को मारा हमने, ये ऐसे डिशू चिपका दिया, ठीक है। सो जैसे ही चिपकाया तो क्या होगा, दोनों कैपेसिटर्स पर चार्ज सेम हो जाएगा। क्या दो कैपेसिटर पर चार्ज सेम होता है? पैरेलल में है ये तो चार्ज सेम नहीं होता, क्या सेम होता है, potential difference. So potential difference same होगा, कैपेसिटेंस सेम ही है, so V is equal to Q by C है, सो कैपेसिटेंस सेम है दोनों की, सो चार्ज ही सेम होना चाहिए, ठीक है। तो बहुत आसान बन गया, ये पॉजिटिव प्लेट नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, सो इस पे क्यू फाइनल आधा रह जाएगा सी वी बाई टू, इस पे भी Q final C V by two, ठीक है। देखो मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, बट अगर ये कैपेसिटर अलग-अलग होते तो अपने को दिखना पड़ता पोटेंशियल डिफरेंस सेम लिखना पड़ता है ना, वो हम पहले कर चुके हैं, ठीक है। सो चार्ज फाइनल तो आ गया, अब एनर्जी लॉस लिखनी है। सो एनर्जी लॉस कैसे लिखें, कैसे लिखें, इसमें total work done by battery लिख सकते हैं, minus energy final, energy final in capacitors, simple. So इससे बन जाएगा अपना काम, ठीक है। सो देखो एनर्जी लॉस को दो तरीके से लिखेंगे हम, पहले मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, ठीक है, मतलब, अ, बैटरी से डायरेक्ट हम ये दो चार्ज हो चुके हैं वहां पे पहुंच रहे हैं, है ना। इनिशियली मतलब अनचार्ज थे, बैटरी ने कुछ वर्क किया है, वर्क तो बैटरी ने ही किया है ना, और कोई एनर्जी का सोर्स तो है ही नहीं, क्योंकि इनिशियली तो अनचार्ज थे दोनों, ठीक है। सो जो भी लॉस हुआ वो ऐसे निकल जाएगा अपना, ठीक है। Work done by battery Q into V, Q into V. So how much charge, battery ने कितना चार्ज छोड़ा है, बैटरी ने चार्ज कितना छोड़ा है भाई, यहां से कितना चार्ज छोड़ा था, पहले ही छोड़ दिया था सी वी, चार्ज छोड़ा था C V into potential difference कितना है V, so C V square minus energy final, energy final लिखनी है, सो इसकी भी लिखो इसकी भी लिखो, क्यू स्क्वायर बाई सी लगा देंगे दोनों का, माइनस हाफ, ठीक है, ऐसे ब्रैकेट लगा दो, Q square, what is Q, Q square is C V by two whole square into one by C, simple. और इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो क्योंकि दोनों पे सेम ही है, ठीक है, टू से टू कट गया, सो कितना आ गया ये सी वी बाई फोर, ठीक है, और ये C V, so C V square minus C V square by four, so answer is three C V square by four. ये क्या आ गया, टोटल एनर्जी लॉस, ठीक है भाई। अब देखो इसको दूसरे तरीके से बता रहा हूं मैं, जो अपने को फॉर्मूले याद रखने हैं, फॉर्मूले याद रखने हैं। सो एनर्जी लॉस को अब अपन दो स्टेप्स में लिखेंगे, दो स्टेप्स में, ठीक है। तो जब एस वन क्लोज हुआ, S one close हुआ तो एनर्जी लॉस लिखना अपने को, तो एनर्जी लॉस किसके इक्वल होगा? कैपेसिटर ने जितनी एनर्जी स्टोर की या तो उसके इक्वल, या बैटरी ने जो वर्क किया उसका हाफ, बैटरी ने जो वर्क किया उसका हाफ, ठीक है। सो बैटरी ने कितना वर्क किया, चार्ज कितना छोड़ा, C V, so C V charge छोड़ा, ठीक है, इनटू we उसका पोटेंशियल था, डिवाइडेड बाय टू, है ना। क्या लिखा ये, work done by battery, work done by battery by two half, so answer is C V square by four, ठीक है। एस वन को क्लोज करने पर लॉस लिख रहे हैं आप, ठीक है। अब अगला काम, अब एस टू को क्लोज किया, S two close, S two close करने पे अपने को क्या दिख रहा है, दो कैपेसिटर हैं, है ना। सो दो कैपेसिटर्स आपस में जब कनेक्ट करते हैं हम तो एनर्जी लॉस का फॉर्मूला था अपने पास, वैसा ही फॉर्मूला था जो फॉर्मूला अपने पास कहाँ पे होता है, परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन में होता है जो। सो परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन में होता है half M one M two over M one plus M two into V one minus V two whole square, ठीक है। सो यहाँ पे क्या होगा, half C one C two over C one plus C two into potential difference के पोटेंशियल डिफरेंस के डिफरेंस का स्क्वायर, है ना, V one minus V two whole square, ठीक है। अच्छा अब देखो इनिशियली ये चार्ज पॉजिटिव था, इस पे चार्ज जीरो था ना, सो एक तो जीरो ही हो गया, वी टू तो जीरो, वी वन कितना पोटेंशियल था, अरे ये था सिस्टम, वी पोटेंशियल था, पैरेलल में था ना, सो पोटेंशियल कितना था इसका, वी ही था, सो वी ही आ गया, ये कितना आ गया, वी आ गया। सो यहाँ से क्या आएगा अपने पास, one by two C square over two C into V whole square, ठीक है, कितना आ गया, one by four C V square, ठीक है। सो ये भी क्या आ गया अपना एनर्जी लॉस, ये कब हुआ जब एस टू क्लोज किया, ये कब हुआ जब एस वन क्लोज किया। So total energy loss, total energy loss is three by four C V square. आ गया समझ, आ गया ना, ऐसे ही आ जाता है भाई, बिल्कुल सही बात है, ऐसे ही समझ आ जाता है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो जस्ट एक बार नोट करो इसको, ठीक है। अ, एक आधा सवाल और देखते हैं, अब रजिस्टेंस लगाएंगे साथ में, सो उसके बाद देखेंगे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ठीक है। सो जस्ट हटा रहा हूँ मैं इसको, पॉज करके देखते हैं। तो देखो भाई नया सवाल, इंटरेस्टिंग सवाल, अब की बात, अब की बार रजिस्टेंस आ गया साथ में, ठीक है। सो पहले तो हम क्या करेंगे, एस वन को क्लोज करेंगे, ठीक है, एस वन को क्लोज करेंगे, ये कैपेसिटर बैटरी से चार्ज होगा, फिर हम एस वन को ओपन करके एस टू को क्लोज कर देंगे, ठीक है। फिर क्या हो जाएगा, ये कैपेसिटर चार्ज हो चुका होगा, कैपेसिटर चार्ज हो गया, ठीक है, और ये एक सर्किट में जुड़ गया जिसके साथ एक रेजिस्टेंस है, है ना, एक रेजिस्टेंस लगा है। सो क्या होगा, कैपेसिटर अब डिस्चार्ज होगा, ठीक है। तो ये स-, इस सवाल में क्या है, पहले तो चार्जिंग होगी कैपेसिटर की एंड देन डिस्चार्जिंग होगी, ठीक है, समझ पा रहे हैं कैसे भाई। वी वोल्ट है, पहले इसको चार्ज करेगा, ये सिंपल है, सर्किट ये ओपन रहेगी, मतलब ये क्लोज रहेगी, उसके बाद ये क्लोज हो जाएगी, फिर रिलीज करेगा एनर्जी को, ठीक है, रेजिस्टेंस के थ्रू, ठीक है। सो अब देखो सवाल देखो क्या है, इसके अंदर हमने क्या किया, S one is closed for one time constant, one tau, tau क्या है, टाइम कांस्टेंट है, इसमें टाइम कांस्टेंट था भाई, है ना, टाइम के साथ चार्ज हो रहा है। देन एस वन को ओपन कर दिया और एस टू को क्लोज कर दिया, एस टू को क्लोज कर दिया, ठीक है। अपने को बताना है find, find, uh, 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 charge on capacitor after one time constant, one time constant, ठीक है, मतलब वन टाइम कांस्टेंट कब का, after S two is closed. S two को क्लोज कर दिया, उसके बाद हम दोबारा टाइम मेजर करने लगे हैं, है ना। तो दो टाइप के टाइम चल रहे हैं, मतलब पहले जब चार्जिंग वाला फिर डिस्चार्जिंग वाला, ठीक है। सो ये सवाल कुछ नहीं है, इसमें चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग मिक्स हो रखा है। सो क्या कर सकते हो, just pause and try to solve it. अगर कर पाते हो तो ज़िंदगी में अच्छा लगेगा, ठीक है। मैं कर पाऊंगा तो मेरे को भी अच्छा लगेगा, मेरे को करते देखोगे तो कम अच्छा लगेगा, खुद कर लोगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। सो क्या कर रहे हैं, पॉज कर दिया, ठीक है। देखो आ, पहले क्या हुआ भाई, पहले अपनी सर्किट बना दो सिंपल, ठीक है, सिंपलीफाई कर दो चीज़ों को, जितना सिंपल समझ आएगा उतना सबसे अच्छा रहेगा, ठीक है। वी वोल्ट है, आर रेजिस्टेंस है, सी कैपेसिटर है, ठीक है। तो चार्ज का अपने पास फॉर्मूला बन जाता है इसमें, क्यू नॉट इंटू क्या हो रहा है, बढ़ रहा है चार्ज, बढ़ रहा है तो one minus e raise to power minus T by R C, ठीक है भाई। अब इसके अंदर तो सिंपल है, एक ही रेजिस्टेंस है, एक ही कैपेसिटर है, तो आर सी ही रहेगा, है ना। सो क्यू नॉट लिखो, क्यू नॉट, क्यू नॉट कौन सा चार्ज है, कौन सा चार्ज है, maximum charge. What is maximum charge? Maximum charge कब आएगा? मैक्सिमम चार्ज आना चाहिए इनफाइनाइट टाइम पर। इनफाइनाइट टाइम पर करंट चलेगा ही नहीं, ध्यान है ना, इनफाइनाइट टाइम पर स्टेडी स्टेट हो जाती है। सो करंट चलेगा ही नहीं, करंट नहीं चलेगा तो ये और ये पैरेलल में, ये और ये पैरेलल में, तो रेजिस्टेंस को हटा दो। सो क्यू क्या आएगा, सी वी आएगा, सी we simple. अच्छा, एक अपने को आर लिखना होता है, आर तो एक ही है अभी, आर ही है, है ना, ये तो सिंपल है। अच्छा, तो ये आ गई अपनी इक्वेशन। इसके बाद भी कुछ काम की बात है, इसने वन टाइम कांस्टेंट की बात की है। टाइम कांस्टेंट क्या होता है, इसमें होता है टाइम कांस्टेंट आर सी, है ना। क्या करते हैं, ई की पावर जो भी है माइनस को हटा के उसको वन पुट करो। So T by R C को वन पुट करो। आलसी आदमी थे जिन्होंने टाइम कांस्टेंट निकाला, क्योंकि वो वन रखना चाहते थे। टाइम कांस्टेंट कितना आ गया, R C, simple. So at, हम अब लिखेंगे at time is equal to tau, जिसकी वैल्यू है R C, Q must be equal to Q naught into one minus e raise to power minus one. So what is Q naught, C V, ठीक है, one minus one by E. इसको सोल्व करेंगे तो बनेगा ये point six three, point six three, ठीक है। तो zero point six three into Q naught, ये बन गया अपने पास चार्ज, ठीक है। वैसे भी याद, याद ही होगा अपने को कि एक टाइम कांस्टेंट में कितना काम हो जाता है, कितना काम हो जाता है, 63% काम हो जाता है, है ना। तो जीरो से शुरू हुआ तो 63% चार्ज हो जाएगा, 63%, उसके नीचे सौ पॉइंट सिक्स थ्री, ठीक है। हाँ देखो अब यहाँ से ना डायरेक्ट आंसर आ गया होगा दिमाग में, अगला, अगला आंसर डायरेक्ट आ गया होगा। हम्म, हम्म। फिर से क्या करा है कि भाई अब ये कैपेसिटर लिया हमने, ठीक है, और ये रेजिस्टेंस और रेजिस्टेंस के साथ जोड़ दिया। अब ये क्या हो रहा है, डिस्चार्जिंग हो रही है, डिस्चार्जिंग हो रही है भाई, है ना। सो देखो यहाँ पे ना डिस्चार्जिंग की इक्वेशन बड़ी खास है। खास कैसे है, यहाँ पे जो क्यू नोट है, देखो डिस्चार्जिंग की इक्वेशन क्या होती है, Q is equal to Q naught E to power minus T by R C, ये होती है, ठीक है। तो आर सी तो सही है, क्यू नोट बताएंगे भाई, क्यू नोट कौन सा चार्ज है ये, कौन सा चार्ज है ये, ये वो चार्ज है जो कैपेसिटर पर टी जीरो पर था। कौन सा टी जीरो? अरे जब ये डिस्चार्जिंग शुरू हुई तो टी जीरो है ना, मतलब जब ये स्विच यहां पे लेके आए हम तो कितना चार्ज आया है इस पे, ये आया है इस पे, है ना। सो क्यू नोट कितना होना चाहिए, जो टी जीरो पे था, zero point six three into C V, ये था चार्ज भाई, ठीक है। यही यहाँ पे काम की बात है। अगर हम पहले स्विच को इनफाइनाइट टाइम तक क्लोज रखते तो क्या होता, इनफाइनाइट टाइम तक क्लोज रखते तो क्या होता, ये पूरा कैपेसिटर फुल चार्ज हो जाता। फुल चार्ज मतलब सीवी इस पे चार्ज आ जाता, ठीक है। फिर हम डिस्चार्ज अगर इसको करते तो चार्ज सीवी डिस्चार्ज होता। अब सीवी डिस्चार्ज नहीं होगा, सीवी तो आया ही नहीं, ठीक है। कितना होगा, point six three into C V, ठीक है।
सो ये पॉइंट सिक्स थ्री आ गया, बाकी बातें सारी सेम है, ठीक है। सो क्यू कितना बनेगा, zero point six three into C V E raise to power minus T by R C. फिर से इसका टाइम कांस्टेंट तो सेम ही है, टाइम कांस्टेंट कितना है आर सी। सो, अ, ये क्या बन जाएगा minus one. So zero point six three into C V into one by E, ये क्या आएगा अपने पास क्यू फाइनल, ठीक है। ई की वैल्यू पुट कर दो, जो भी है अपने पास आंसर आ जाएगा। ये कितनी वैल्यू है one point two point seven कुछ, ठीक है। ये बनेगा, अ, थ्री पॉइंट सेवन। सो अपने पास आंसर जो आएगा zero point six three into zero point three seven into C V. Simple है, क्लियर है, ठीक है। अच्छा देखो और, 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 और क्या इसमें डायरेक्ट क्या बोल सकते हैं, हाँ मतलब अपने आप ही समझ गए होगे तुम, है ना। मतलब क्या था ना, इनिशियल चार्ज क्यू नोट अगर होता है तो एक टाइम कांस्टेंट पर कितना बच जाता है, कितना बच जाता है zero point three seven into Q naught बच जाता है। ये अगर टी जीरो पे होता है तो ये टी टाइम कांस्टेंट पे है ना, वन से शुरू हुआ तो पॉइंट थ्री सेवन होगा ना, सिक्सटी थ्री कम होगा। सो क्यू नोट कितना था यहाँ पे zero point six three into C V था, तो कितना हो जाएगा zero point three seven into zero point six three into C V, ठीक है। सो यही आ गया, ठीक है। तो देखो क्या क्या दिख रहा है ना अपने को, अगर हम थोड़ी सी प्रैक्टिस अगर ज़्यादा करें सवालों की, ठीक है, थोड़ी सी ज़्यादा अगर प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें हम डायरेक्ट कर सक कर पाएंगे, ठीक है। सो जस्ट नोट, अ, सिर्फ एक, एक सवाल और कराता हूँ, ठीक है। बाकी वो सवाल जो भी कराऊंगा वो अपना नेक्स्ट चैप्टर में भी आएगा बहुत अच्छे से। सो एक बार मैं करा देता हूँ उसको, ठीक है। ये जंक्शन लॉ पे है डायरेक्ट सवाल, junction law and voltage law को एक साथ यूज करके सवाल बनता है, ठीक है। देखो भाई, एक कैपेसिटर, एक ये कैपेसिटर, एक ये कैपेसिटर, तीनों ये कैपेसिटेंस सी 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 ले लो एक बार, ठीक है। यहाँ पर टेन वोल्ट की वोल्टेज है, ठीक है, टेन वोल्ट वोल्टेज है, यहाँ पर फाइव वोल्ट वोल्टेज है और इसको ऐसे अर्थ कर रखा है, ठीक है। इस टाइप के सवाल अपने को दिख सकते हैं किताब में, ठीक है। तो भाई अब अपने को क्या बताना है, इन कैपेसिटर्स पर चार्ज बताना है, ठीक है। इस पॉइंट का पोटेंशियल बताना है, एक तो ये पॉइंट पी है, so potential of point P and charge on each capacitor, दो काम करने हैं बस, ठीक है, अब देखो आ, बात क्या थी ना कि हम किसी भी पॉइंट का पोटेंशियल नहीं बता सकते, एग्जैक्ट सर्किट में हम पोटेंशियल नहीं बता सकते, बट, बट अगर सर्किट में, ठीक है, देखो जैसे बैटरी बोल दी हमने, अगर मैं बोलूँ बैटरी की वोल्टेज है 20 वोल्ट, ठीक है, और मैं इस पॉइंट की वोल्टेज बोलता हूँ, वोल्टेज नहीं पोटेंशियल, इस पॉइंट का पोटेंशियल मैं बोलता हूँ 20, तो इसका जीरो ही होगा ना फिर तो, ठीक है। तो सर्किट में हम किसी भी पॉइंट का पोटेंशियल नहीं बता सकते, बट, बट किसी एक का अगर बता रखा है तो फिर हम सब का बता सकते हैं, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस तो पता ही होता है अपने को। जैसे कैपेसिटर आया तो पोटेंशियल डिफरेंस पता है, इस साइड का पोटेंशियल अगर पता है तो इसका ही पता लग जाएगा। बैटरी भी सेम ही, पोटेंशियल डिफरेंस पता है, इस साइड का पता है तो इस साइड का ही पता लग जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे क्या हो रहा है कि पॉइंट्स के पोटेंशियल ही दे रखे हैं, तो इसका पोटेंशियल भी निकल जाएगा, ठीक बात है। अच्छा देखो ये, ये सिंबल किसका है? अर्थ का। अर्थ के सिंबल का मतलब क्या होता है? अर्थ के सिंबल का मतलब होता है सिंपल पोटेंशियल इज जीरो, ठीक है। तो देखो भाई इस टाइप के सवाल को हम कैसे करेंगे, ठीक है। इस टाइप के सवाल में ज़्यादातर जंक्शन लॉ लगाएंगे आप, मतलब, ठीक है। सो देखो आ, इस जंक्शन पर कुछ चार्ज आएगा, कुछ चार्ज जाएगा, हम्म, कुछ चार्ज आएगा और कुछ चार्ज जाएगा। अब देखो भाई इस जंक्शन पे यहां पे मान लो इस तरफ आया Q1 charge, ठीक है, ये पॉजिटिव प्लेट होगी, ये नेगेटिव, यहां से आगे Q1 निकल गया। अब ऊपर से आएगा या ऊपर की तरफ जाएगा? देखो नीचे का तो साफ दिख रहा है अपने को, जीरो पोटेंशियल है और ये दोनों पॉजिटिव हैं, तो इस तरफ तो Q2 जाना चाहिए, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव अपने को लग रहा है। बट यहां पे क्या होगा, जाएगा या आएगा? तो ऐसा कभी भी कंफ्यूजन हो तो कंफ्यूज्ड ही रहो, ठीक है, कंफ्यूज ही रहो और जो दिमाग पहली बार जो थॉट दे वो लगा दो। मेरे को क्या थॉट आ रहा है अभी पता नहीं, आ ही नहीं रहा, ठीक है, ऊपर ही जाएगा ये मान लिया मैंने। अब देखो अगर गलत होगा ये तो Q3 negative आ जाएगा, Q3 negative मतलब ऊपर नहीं गया नीचे आया है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये प्लेट पॉजिटिव ये प्लेट नेगेटिव, ठीक है। सो इस जंक्शन पर अपने को क्या पता लग गया, Q1 Q2, Q1 आ रहा है, Q2 और Q3 जा रहे हैं, ठीक है। सो जंक्शन लॉ क्या बन जाएगा अपना, Q1 must be equal to Q2 plus Q3। अपने को यही जंक्शन लॉ लगाना बस, ठीक है। अब क्यूज की वैल्यू लिखनी है, क्या करो ना, इस पॉइंट का पोटेंशियल ऐसे मान लो VP है, VP है इस पॉइंट का पोटेंशियल, ठीक है भाई। अब देखो भाई क्या हम Q1 की वैल्यू लिख सकते हैं, किसकी टर्म में, किसकी टर्म में, पोटेंशियल की टर्म में इस पॉइंट का पोटेंशियल 10 वोल्ट, इस पॉइंट का पोटेंशियल वीपी, ठीक है, ये पॉजिटिव प्लेट, ये नेगेटिव। सो Q1 कितना आएगा, Q1 must be equal to C into V. अच्छा एक बात ध्यान रखनी है, V क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस होता है, तो हाई माइनस लो करना पड़ेगा अपने को। हाई कौन सा पोटेंशियल अज्यूम किया हमने, ये जब हमने चार्ज ऐसे फ्लो किया ना तो हम क्या अज्यूम कर चुके हैं कि ये पोटेंशियल हाई है, ये पोटेंशियल लो है, है ना। जब चार्ज ऐसे फ्लो किया तो हम क्या मान चुके हैं, ये पोटेंशियल हाई है, ये पोटेंशियल लो है। चार्ज ऐसे फ्लो किया तो ये हाई है, ये लो है, इसमें ध्यान रखना थोड़ा सा, ठीक है। सो Q की वैल्यू क्या आएगी, Q1 की value C into V, V कितना है 10 minus V P, simple. Same Q2 उठाओ, Q2 के लिए क्या हो रहा है, Q2 ऐसे नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा भाई, ऐसे आया, ऐसे आया तो ये पोटेंशियल हाई है, ये पोटेंशियल लो है, ठीक है। तो इस पॉइंट का पोटेंशियल वीपी, इस पॉइंट का पोटेंशियल जीरो, पॉजिटिव नेगेटिव, ये प्लेट से ही पता लगेगा, है ना, प्लेट से भी, चार्ज फ्लो की डायरेक्शन से भी। So Q2 must be equal to C into V, C into V P, ठीक है। Q3 यहीं पे लिख दो, ठीक है। Q3 क्या होगा, C into V, capacitance C potential difference. यहां पे गलती कर दी तो गलत हो जाएगा सारा, ठीक है। ऊपर की तरफ चार्ज गया है तो ये पोटेंशियल हाई है, ये पोटेंशियल लो है, so potential difference must be V P minus five, clear, ठीक है। अब क्या करो, इन वैल्यू, इनकी वैल्यूज यहां रख दो, कहां पे, जंक्शन लो में रख दो बस, ठीक है, सिंपल आंसर बन जाएगा। इस टाइप के रेजिस्टेंस में भी बहुत सारे सवाल आएंगे, ठीक है, रेजिस्टेंस कैपेसिटर मिक्स के भी आएंगे, ठीक है, वो हम आगे पढ़ लेंगे, बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं लो। सो Q1 कितना है, C into ten minus V P must be equal to Q two C into V P plus अगला C into V P minus five. C common है, मैं तो उड़ाऊंगा, मेरी मर्जी, मेरी मर्जी जी। Ten minus V P is equal to V P plus V P minus five, two V P and three V P, three V P is equal to, उसको उस तरफ ले जाओ पंद्रह, so V P is equal to five, V P आ गया फाइव। अब देखो भाई, अब चार्ज लिखना है ना सब पे, सब पे चार्ज लिखना है, तो जो भी चार्ज है उसमें वीपी है और कुछ है ही नहीं, ठीक है। सो Q1 यही वैल्यू, ये क्या है Q1, Q1 कितना आएगा, C into ten minus five, five, ये फाइव है, सो फाइव, सो फाइव सी। अगला Q2, Q2 क्या बनेगा, C into V P, V P कितना फाइव, ठीक है, ये भी बन गया। Q3, क्यू थ्री बनेगा C into five minus five मतलब zero Q three zero बहुत काम की बात आई है Q three zero Q three zero कैसे आया भाई? इस पॉइंट का पोटेंशियल अगर फाइव है तो इसका भी फाइव ऊपर वाले का भी फाइव पोटेंशियल डिफरेंस कितना है? है ही नहीं जीरो है। सो जीरो है तो चार्ज भी कितना आएगा? जीरो ही आएगा। बात क्लियर सिंपल था, ठीक है? तो आ, चलो कैपेसिटर में अब तुम सारा मॉड्यूल सॉल्व कर सकते हो। Each and every question you can solve ठीक है? ट्राई करो, ठीक है? और हम डाउट्स क्लास में डाउट्स लेंगे, ठीक है? चलो ठीक है बाय बाय एंजॉय।